हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि एक आप इन्वेस्टमेंट की वेबसाइट कैसे बना सकते हैं। दोस्तों जैसे आपको स्क्रीन दिख रही होगी, इस पर एक मैंने वेबसाइट ओपन कर रखी है जिसमें आपको प्लान्स दिख रहे होंगे, प्राइमरी और वीआईपी और परचेज्ड। तो दोस्तों आज मैं आपको इसी वेबसाइट को बनाना सिखाऊंगा। मैं आपको पहले इसका ओवरव्यू दे देता हूँ, इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है। दोस्तों इसमें हम एडमिन से प्लान्स ऐड करेंगे, जो कि हमारे यहाँ पे दो टैब बने हुए हैं, एक फर्स्ट है प्राइमरी का, एक है वीआईपी का। ये जो भी हम ऐड करेंगे एडमिन से, ये जब हम प्लान एडमिन से ऐड करेंगे तो वहाँ पे हमें ऑप्शन होगा क्या ये प्राइमरी में रखना है या वीआईपी में रखना है। ठीक है, जैसे मैंने एडमिन में प्लान ऐड कर रखा है, जैसे ये रॉयल सेवन वाला कर रखा है। तो दोस्तों जैसे यहाँ पे आ, मुझे दिख रहा है प्लान का नाम और Daily income मुझे दिख रहा है पाँच सौ रुपये। कब तक मिलेगा ये यहाँ पे दिख रहा है इनकम डेज सौ दिन तक के लिए। ठीक है, अब सपोज़ करो मुझे इसको इन्वेस्ट मतलब इसमें मेरे को इन्वेस्ट करना है, तो इसके लिए मैं सिंपल इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करूँगा। सक्सेस का मैसेज आ गया, इसका मतलब मैंने ये वाला प्लान परचेज कर लिया है, मीन्स इस पर मैंने इन्वेस्ट कर दिया है। अब मैं इसको आप अब इस प्लान को मैं परचेज में जाके दिखाऊंगा आपको। तो मैं परचेज वाले टैब पे क्लिक करता हूँ, नीचे देखते हैं, ये देखो अभी मैंने इस वाले जो ये वाला जो प्लान था इसको मैंने अभी परचेज़ किया था, तो ये मेरा परचेज वाले लिस्ट में शो होना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें जो आ, मेरा रिवार्ड है वो मुझे कैसे मिलेगा, उसके लिए दोस्तों इसमें एक नीचे बटन आ रहा है, ये देखो क्लेम रिवार्ड के नाम से। ठीक है, मुझे डेली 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 इस बटन पे क्लिक करके जो भी इसका डेली का आरओआई होगा वो मुझे आ, इस पे क्लिक करने के बाद मेरे वॉलेट में ऐड हो जाएगा। जैसे मैं अभी इस पे आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने इस पे करा क्लेम रिवार्ड, ये देखो सक्सेस रिवार्ड क्लेम्ड, ये मेरे पास मैसेज आ गया। और जो भी इसका डेली का जो भी मिलना था, लाइक इसमें Daily income पाँच सौ रुपये दिख रहा है, तो ये मेरे वॉलेट में आके ऐड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस टाइप की वेबसाइट को आप बनाओगे कैसे, उसका मैं आपको आज सिंपल प्रोसीजर बताने वाला हूँ। तो इसके लिए मेरे पास एक डोमेन होना चाहिए, एक Hosting होना चाहिए, जो कि मेरे पास Hostinger से मैंने परचेज़ कर रखा है। मेरे डोमेन का नाम है मकाज डॉट साइट और Hosting भी मैंने Hostinger से ही परचेज़ कर रखा है। तो दोस्तों इसके सोर्स कोड के लिए आपको गूगल पे जाना है और गूगल पे सर्च करना है मकाज डॉट इन। तो दोस्तों इस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको सर्च प्रोडक्ट में क्लिक करना है और सर्च प्रोडक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे सर्च करना है आपको investment, V E S T M E N T, investment search करके हिट करना है।
आपको ये दिखा रहा होगा यहाँ पे वर्जन टू, ठीक है। आपको इस वाले सोर्स कोड को बाय कर लेना है। सिंपल प्रोसीजर है बाय करने का। इस पर मैं क्लिक करूँगा, ऐड टू कार्ट करूँगा और बाय कर लूँगा। दोस्तों मैंने इसको ऑलरेडी बाय कर रखा है, तो जो भी इसको बाय होने के बाद जो मुझे जिप मिलेगा वो मैंने ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट कर रखा है टाइम बचाने के लिए। तो मैं आपको दिखा देता हूँ डाउनलोड होने के बाद वो कैसा दिखेगा। यहाँ पे दोस्तों मुझे एक जिप मिलता है, उसमें एक एसक्यूएल फाइल मिलता है, ठीक है। तो जो एसक्यूएल फाइल है उसको मुझे डेटाबेस बना के अपना एक Hostinger पे वहाँ पे अपलोड कर देना है। सिंपल मैं आपको बता देता हूँ डेटाबेस आपको कैसे बनाना पड़ेगा Hostinger पे। आपको यहाँ पे सर्च करना है database, P H P my admin पे क्लिक करना है। यहाँ पे जाके मैनेजमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ पे जाके आपको डेटाबेस का नाम डाल देना है। तो आ, मैं अभी यहाँ पे डेटाबेस का नाम डाल देता हूँ मकाज साइट। टेस्टिंग के लिए मैं मकाज साइट डेटाबेस का नाम डाल देता हूँ। यूज़र नेम भी सेम ही डाल देता हूँ और पासवर्ड में मैं मकाज साइट एट द रेट नौ आठ सात छः पाँच चार ये डाल देता हूँ। उसके बाद क्रिएट पे क्लिक करूँगा, लेकिन इसके कुछ कंडीशन है तो मैं मकाज का एम कैपिटल कर देता हूँ। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, अब क्रिएट करता हूँ। ये देखो दोस्तों डेटाबेस क्रिएट हो गया। अब मुझे जो डेटाबेस मिला था जब मैंने जिप को डाउनलोड किया था तो वो वाला डेटाबेस यहाँ पे अपलोड कर देना है। पी एच पी एडमिन पे क्लिक करूँगा, उसके बाद इस वाले डेटाबेस में इंपोर्ट के बटन पे क्लिक करके चूज़ फाइल, देन डेस्कटॉप, जो मुझे डेटाबेस मिले था यहाँ पे सिंपल जाके उसको इंपोर्ट कर देना है। देन इंपोर्ट पे क्लिक कर दूंगा मैं। दोस्तों देखो मेरा जो डेटाबेस था वो सक्सेसफुली इंपोर्ट हो चुका है। अब इसके बाद आपको जो इसका कोड मिला होगा उसमें थोड़ा सा चेंज करना है बस। उसके लिए मैं वी एस कोड ओपन कर लेता हूँ, मैंने ऑलरेडी इसमें ओपन कर रखा है ये। तो यहाँ पे जाके आपको सर्च करना है डी बी अंडर स्कोर यूज़र। तो आपको यहाँ पे पांच फाइल्स दिखेंगी, ठीक है। उन पांच फाइल्स में यहाँ पे आपको दिखेगा डेटाबेस यूज़र, डेटाबेस पासवर्ड और डेटाबेस नेम, ठीक है। अब जो मैंने डेटाबेस का नाम रखा था, यहाँ से डेटाबेस यूज़र को कॉपी करना है, यहाँ पे पेस्ट करना है और रिप्लेस वाले बटन में मेरे को जो मैंने डेटाबेस का नाम रखा था वो लाके बस पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है रिप्लेस ऑल पे।
रिप्लेस ऑल। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो गई क्योंकि आ, मेरा जो डेटाबेस का पासवर्ड था वो मैंने डिफरेंट रखा था यहाँ पे, लेकिन पासवर्ड भी सेम हो गया। तो अब इसके लिए मेरे को फाइल बाय फाइल जाके इसका डेटाबेस का जो पासवर्ड है वो चेंज करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे जाता हूँ, डेटाबेस पासवर्ड मुझे दिख रहा है, इस पे जाके जो मैंने डेटाबेस का पासवर्ड रखा था वो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। ठीक है, ये फाइल में हो गया कौन डॉट पी एच पी में। अब इस वाले फाइल में जाना है, ये है डेटाबेस रूट पासवर्ड, ये वाला, और एक फाइल है connection dot P H P जो कि कॉन्फ़िग के अंदर है, पासवर्ड। तो दोस्तों जो भी डेटाबेस का पासवर्ड था वो मैंने आ, सब जगह चेंज कर दिया है, जहाँ जहाँ पे चेंज करना था। ठीक है, आ, ये हो गया। तो अब जो भी मेरा कोड है ये ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसको बस जिप करके मेरे को होस्टिंग पे अपलोड करना है। तो जहाँ पे मेरा कोड है मैं वहाँ पे जाता हूँ, सेलेक्ट ऑल, और इस वाले जिप को, इस वाले को, इसको अनसेलेक्ट करके जिप में कन्वर्ट कर लेता हूँ, कंप्रेस टू जिप। तो यहाँ पे आ, मेरा जो कोड था वो जिप बन चुका है। अब मैं इस कोड को जाके सीधा होस्टिंग पे अपलोड कर दूंगा। तो आ, मैं यहाँ से सर्च वाले में से इसको हटा देता हूँ। तो ओवरव्यू पे क्लिक करके file manager, public H T M L के अंदर आके यहाँ पे मुझे इस वाले बटन पे क्लिक करना है और फाइल चूज़ कर लेता हूँ, जो भी फाइल था this one, then open set. दोस्तों एक चीज़ और इसमें ऐड करना था, वो मैं भूल गया, मैं अभी बता देता हूँ। वो मैं लाइव सर्वर पे आपको करके दिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ यहाँ पे भूल गया। आपको जाना है index dot H T M L में, ठीक है। यहाँ पे आपको यू आर एल दिखेगा। तो जिस भी आप जो भी डोमेन पे इसको प्लेस कर रहे हो वो वाला डोमेन का नाम आपको यहाँ पे एंटर कर देता कर देना है। जैसे मैं कर रहा हूँ मकाज डॉट साइट पे, ठीक है, सेव कर लेता हूँ। बस आपको ये करके फिर जिप करके अपलोड करना है। आ, मैं आपको यहाँ पे भी लाइव सर्वर पे करके दिखा दूंगा कि कहाँ पे वो आपको चेंज करना है। एक्सट्रैक्ट, कोई भी फोल्डर में भी कर देता हूँ इसको। उसके बाद सारी फाइल्स उठाओ, मूव कर लो एक बैक पे, ठीक है। अब आपको जाना है index dot H T M L, यहाँ पे करना है आपको मक्काज डॉट साइट, जो भी आपका डोमेन का नाम हो, बस यहाँ पे जाके आपको सिंपल रिप्लेस कर देना है बस, ठीक है। तो दोस्तों मैंने मकाज डॉट साइट कॉपी करा और न्यू टैब में जाके हिट करा, तो देखो दोस्तों मेरा जो वेबसाइट था वो ओपन हो गया है। अब मैं इसको लॉगिन करके दिखाता हूँ। लॉगिन के लिए डेटाबेस में मैं यूज़र नेम और पासवर्ड देख लेता हूँ। उसके लिए आपको मिलेगा यूज़र वाले टेबल में, ठीक है। उसका आईडी है एक से लेके ज़ीरो तक, पासवर्ड एक से लेके छः तक। एक से लेके ज़ीरो तक इसका मोबाइल नंबर है और पासवर्ड एक से लेके छः तक। मैं लॉगिन करता हूँ इसको, ये देखो मेरा वेबसाइट लाइव हो चुका है। अब मैं आपको इसका एडमिन पैनल और दिखा देता हूँ। तो एडमिन पैनल के लिए सिंपल आपको क्या करना है, वेबसाइट का यूआरएल स्लैश एडमिन हिट करना है। एडमिन का आईडी पासवर्ड मैं अभी आपको डेटाबेस से देख के बता देता हूँ। यूज़र्स टीबीएल एडमिन, इसमें एडमिन है और पासवर्ड एनक्रिप्टेड है, तो एडमिन। तो दोस्तों इसका आईडी और पासवर्ड दोनों एडमिन एडमिन था। जो आपको कोड मिलेगा आ, उसमें जो पासवर्ड होगा वो एडमिन एडमिन करके ही होगा। अगर आपको चेंज करना है आप एडमिन से कर सकते हो उसको, या अगर आपको यहाँ से भी चेंज करना है तो ये एम डी फाइव में एनक्रिप्टेड है, ठीक है। आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन जब आप इसको चेंज करो तो एम डी फाइव कॉलम टाइप में चूज़ कर लेना बस, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा एडमिन के बारे में समझा देता हूँ, इसमें क्या क्या आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों पहला टैब मेरे को दिख रहा है यहाँ पे मैनेज एडमिन यूज़र। आपको यहाँ पे जो भी आपके एडमिन हैं सारे वो आपको दिख जाएंगे। सारे एडमिन मैंने क्यों बोला, क्योंकि आप इसमें यूज़ एडमिन को ऐड भी कर सकते हो। किसी को बस आप लाइक रिचार्ज के लिए रख सकते हो कि भाई बस जो रिचार्ज आएगा आपको वो देख रहे हैं, मीन्स आप एडमिन का रोल भी डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख जाता है रिचार्ज मैनेजमेंट का। जो भी कस्टमर आपके गे, गेम में आके, सॉरी, जो भी कस्टमर आपके वेबसाइट पे आके रिचार्ज करेगा उनकी जो भी रिक्वेस्ट होगी वो आपको यहाँ पे दिखेगी। कैसे दिखेगी मैं आपको एक रिचार्ज करके दिखा देता हूँ। रिचार्ज पे मैं गया, उस पे जाने के बाद यहाँ पे मैंने अमाउंट डाला, मैंने डाल दिया सपोज़ पाँच हज़ार मैंने अमाउंट डाल दिया। कंफर्म रिचार्ज पे क्लिक करूँगा। उसके बाद जो भी यहाँ पे यूपीआई होगा उसको कॉपी करके मैं इन जिनका भी वेबसाइट होगा, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे यूटीआर सबमिट करूँगा। यूटीआर कुछ भी यहाँ पे मैं टेस्टिंग के लिए डाल देता हूँ, देन सबमिट पे क्लिक करूँगा। रिचार्ज सक्सेसफुल का पॉपअप आ गया। अब मैं एडमिन में जाके अगर इसको देखूँगा तो ये देखो रीचार्ज जो मेरी रिक्वेस्ट है वो यहाँ पे आ चुकी है। मैं यहाँ पे सिंपल अप्रूव पेमेंट पे क्लिक कर दूंगा तो मेरा जो रिचार्ज अमाउंट था वो यहाँ पे आके मेरे वॉलेट में ऐड हो गया होगा, ठीक है। बाकी यूज़र ट्रांजैक्शन हिस्ट्री और यूज़र जो भी इसमें प्लान बाई करेगा या क्लेम करेगा डेली डेली, वो आपको सारा यहाँ से दिख जाएगा यूज़र ट्रांजैक्शन हिस्ट्री से, ठीक है। यहाँ से आपको बाय प्लान हिस्ट्री दिखेगा, यहाँ से क्लेम हिस्ट्री दिखेगा। नेक्स्ट है यूज़र मैनेजमेंट, आपके जो भी यूज़र्स हैं वो आपको सारे यहाँ से दिख सक दिख जाएंगे। अगर आपको किसी यूज़र का बैलेंस बढ़ाना है या कम करना है, आप सिंपल एडमिन से भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे सपोज़ करो आपको इस वाले यूज़र का अमाउंट बढ़ाना है, तो वॉलेट के आगे जो है पेंसिल का निशान आ रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अमाउंट डाल देना है। जैसे मैंने इतना डाल दिया, ठीक है, सेव कर दूंगा तो उसके वॉलेट में पाँच हज़ार रुपये ऐड हो गए होंगे, ठीक है। अब आपको इसको ब्लॉक और अनब्लॉक करना होगा, तो ब्लॉक अनब्लॉक के लिए आपको सिंपल इस वाले चेक बॉक्स पे अन मतलब क्लिक कर देना है, तो अनपब्लिश का पॉपअप आएगा, उस पर ओके कर देना है। अब ये जो यूज़र है वो ब्लॉक हो गया होगा, ठीक है। अब आ, मेरे को फिर से लेकिन इसको एक्टिव करना है, क्योंकि मैं आपको बस इसको यूज़ करना बता रहा हूँ, तो ऐसे ब्लॉक नहीं कर सकता किसी को। देन पब्लिश हो गया, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिखेगा विड्रॉवल मैनेजमेंट। इसमें आपको क्या क्या दिखेगा, विड्रॉवल रिक्वेस्ट, जो भी रिक्वेस्ट आएंगे विड्रॉ के लिए, विड्रॉ जो आप एक्सेप्ट कर चुके हो, जो आप रिजेक्ट कर चुके हो विड्रॉ, वो आपको सारा यहाँ पे दिख जाएगा। नेक्स्ट दिखेगा आपको प्लान मैनेजमेंट। अब ये जो भी प्लान्स दिख रहे हैं, तो दोस्तों ये जो आपको प्लान्स दिख रहे थे ये सारे मैं एडमिन से यहाँ से सेट कर सकता हूँ। जैसे आ, मैं क्रिएट न्यू प्लान पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैं कोई भी प्लान का नाम डाल दूंगा। जैसे प्लान वन मैंने एंटर करा, इनकम डाल दूंगा कितना होना है, जैसे मैंने बारह रुपये कर दिया। इन्वेस्ट प्राइस मान के चलो मैंने पचास रुपये कर दिया। टोटल रेवेन्यू मैंने इतना कर दिया। दोस्तों मैं ये बस आपको दिखाने के लिए एंटर कर रहा हूँ बस, ठीक है। बाकी जो भी प्लान्स वगैरह है वो आप अपने प्लान के अकॉर्डिंग ही इसमें एंटर करना। अब यहाँ से मैं कोई भी इमेज चूज़ कर लूँगा, ठीक है। और यहाँ पे इनकम डेज मतलब कितने दिन आपको ये इनकम मिलेगी वो यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। मेन जो चीज़ है दोस्तों यहाँ पे ये है वीआईपी स्टेटस। अब यहाँ पे आप आओगे, आपको यहाँ पे दो टैब दिख रहा है, फर्स्ट है प्राइमरी, सेकंड है वीआईपी। अगर आप इसको यस कर दोगे तो आपको ये वीआईपी टैब के अंदर शो होगा, अगर आप इसको नो कर दोगे तो ये आपको प्राइमरी के अंदर शो होगा, ठीक है। यही डिफरेंस था कि हम आ, कैसे डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे दोनों को कि ये प्राइमरी में ऐड करना है मेरे को या वीआईपी में। आप यहाँ से सिंपल उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, और यस होगा तो वीआईपी में एंटर होगा, और अगर नो होगा तो प्राइमरी प्राइमरी में एंटर होगा, ठीक है।
और यहाँ से जो जो आपके प्लान्स हैं वो आप यहाँ से उनको देख सकते हो, यहाँ से डिलीट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आ जाता है कंप्लेन का। कंप्लेन में जो भी कस्टमर आपको कंप्लेन भेजेगा, लाइक कि किसी को कुछ इशू आ रहा है तो वो आपको यहाँ पे कंप्लेंट्स दिख जाएंगे, पेंडिंग कंप्लेन, और जो जो आप उनको कंप्लीट कर चुके हो वो वाली कंप्लेन भी आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। माई सेटिंग के अंदर आ जाते हैं। यहाँ पे पूरी वेबसाइट का सेटिंग होगा, इसमें क्या-क्या होगा, जैसे आपको लोगो चेंज करना है, जैसे मैंने यहाँ पे एक्स पे कर लगा रखा है लोगो, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यूपीआई आप अपना यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जैसे जो भी वहाँ पे आ रहा था अभी यूपीआई मैं आपको दिखा देता हूँ चेंज करके, जैसे मकास test at the rate Y B L मैंने यहाँ पे यूपीआई चेंज कर दिया और सेव कर दिया। अब अगर मैं रिचार्ज करने जाऊँगा तो मुझे जो यूपीआई दिखेगा, जो मैंने अभी एंटर करा है वो दिखेगा। रिचार्ज पे मैं गया और यहाँ पे जैसे मैंने अमाउंट डाल दिया, कंफर्म रिचार्ज, ये देखो जो भी मैंने वहाँ पे यूपीआई डाला था वो मुझे यहाँ पे यूपीआई शो होना स्टार्ट हो गया है। एक है दोस्तों इसमें वेलकम मैसेज। वेलकम मैसेज क्या होता है वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। जैसे ये जो आ रहा है ना, earn hundred rupees by referring your friends and family members, आप उस टेस्ट को यहाँ, यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। मैनेज रेफर सिस्टम, इसमें जो रेफर इनकम जो मिलेगा आपको वो तीन लेवल तक मिलेगा। लेव-, लेवल वन पे आप अपने हिसाब से टेस्ट सेट कर सकते हैं, लेवल टू पे और लेवल थ्री पे। यहाँ पे ये गेटवे स्टेटस, इसको ये आपके काम का नहीं है, इसको छोड़ो, इसको इग्नोर करो, ठीक है। यहाँ से दोस्तों आप लॉग आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों आई थिंक आपको ये पूरा गेम, पूरा वेबसाइट कैसे बनाना है आपको समझ आ चुका होगा। बहुत ही सिंपल स्टेप्स थे इसके। दोस्तों अगर आपको इसके रिगार्डिंग कुछ भी इशू आ रहा है, अगर आप सेटअप वगैरह नहीं कर पा रहे हो तो आप जो स्क्रीन पर जो नंबर फ्लैश हो रहा है आप उस पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको एक स्पेशल developer भी असाइन कर देंगे जो आपके पूरे जो इन्वेस्टमेंट का ये वेबसाइट है उसको पूरा सेटअप करके दे देगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।